दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे एक नए वीडियो। तो दोस्तों यार जब से विंडोज़ का जो नया वर्ज़न मतलब कि Windows 11 का वर्ज़न आया है कंप्यूटर पे, तो बहुत सारे लोगों का मेरे से ये कमेंट है कि भाई Windows 11 को हम अपने मोबाइल में कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं, यानी कि अपने मोबाइल को हम कंप्यूटर की तरह कैसे यूज़ कर सकते हैं, मतलब कि अपने मोबाइल को Windows 11 computer कैसे बना सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपसे बताने वाला हूँ। इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि आप अपने मोबाइल में Windows 11 का जो नया वर्ज़न अभी आया है रिसेंटली, एक साल पहले जो Windows 11 का वर्ज़न आया है, तो इसे हम अपने मोबाइल में कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। क्योंकि कंप्यूटर में तो हमें ईज़िली इसे इंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन हम मोबाइल में जो है Windows 11 को इंस्टॉल करके अपने मोबाइल को कंप्यूटर बनाने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो इसीलिए इस वीडियो को पूरा देखना। और आए हैं चैनल पे पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना दोस्तों। इसके लिए हम चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे और वहीं से मैं आपको सिखा देता हूं कैसे आपको अपने मोबाइल को कंप्यूटर बनाना है। तो चलिए दोस्तों चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। तो यार यहाँ पे देख सकते हैं हम मोबाइल की स्क्रीन पे आ चुके हैं और मोबाइल की स्क्रीन पे आ जाने के बाद सबसे पहले आपको अपना प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। गूगल प्ले स्टोर ओपन हो जाने के बाद सबसे पहले तो आपको यहाँ पे एक एप्लीकेशन को सर्च करना है। ऊपर सर्च का ऑप्शन मिल रहा होगा, यहाँ पे आपको सर्च करना है Windows 11 सिमुलेटर। तो चलिए मैं सर्च कर लेता हूँ Windows 11 सिमुलेटर, तो आपको भी सर्च कर लेना है। ओके, Windows 11 हमें डाउनलोड करना है, तो 11 हम सर्च कर लेंगे और Windows 11 सिमुलेटर आपको लिख के सर्च कर देना है। और सर्च कर देने के बाद ये सेकंड वाला जो एप्लीकेशन है इसे आपको डाउनलोड करना है अपने मोबाइल में। तो चलिए हम इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें इंस्टॉल का ऑप्शन मिल जाएगा, तो सिंपली यहाँ से इंस्टॉल पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे एप्लीकेशन जो है हमारे मोबाइल में सक्सेसफुली डाउनलोडिंग शुरू हो जाएगा। तो इसमें टाइम लग सकता है, तो आप इसे डाउनलोड होने दीजिए। ओके, तो हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। यहाँ पे एप्लीकेशन बस थोड़ा ही बचा है, डाउनलोड होने ही वाला है। तो डाउनलोड हो जाने के बाद ये जो है हमारे मोबाइल में ऑटोमेटिकली जो है इंस्टॉल होने लगेगा। तो हमें थोड़ा सा और वेट करना पड़ेगा। ये अभी डाउनलोड कंप्लीट ही होने वाला है, 96% हो चुका है। ये देखिए इंस्टॉलिंग लिख के आ चुका है, मतलब कि ये एप्लीकेशन है हमारे होम स्क्रीन पे इंस्टॉल हो रहा है। तो हम थोड़ा सा वेट करते हैं, इंस्टॉल हो चुका है। हम यहाँ से क्या करते हैं, इसे इनेबल कर देते हैं। इनेबल मतलब ओपन कर देते हैं। तो आपको भी यहाँ से इसे ओपन कर देना है और ओपन करने पर कुछ इंटरफेस नज़र आएगा, आपके सामने एक नया इंटरफेस नज़र आएगा। तो हम थोड़ा सा वेट करते हैं, इस प्रकार से ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे ये देखिए इस प्रकार से ऑप्शन आ चुका है। यहाँ पे आप अपनी लैंग्वेज को सेट कर सकते हैं। अगर लैंग्वेज नहीं सेट करना है तो नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
तो यहाँ पे इंस्टॉल now का ऑप्शन आएगा, तो इस पर क्लिक करेंगे। एंड यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन पे ये जो पहला एग्रीमेंट है इसे टिक मार्क लगा देंगे, ये जो पहला बॉक्स है, और यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये जो Windows 11 है हमारे मोबाइल में इंस्टॉल शुरू हो जाएगा, इंस्टॉलिंग शुरू हो जाएगा। तो हमें थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। तो ये सक्सेसफुली इंस्टॉलिंग शुरू हो चुका है। तो यार अब यहाँ पे आपको एक्सेप्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करना है। तो ये देखिए ये अभी जो है हमारे मोबाइल में Windows 11 का जो एप्लीकेशन है वो ओपन होने लगेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं प्रोसेसिंग अभी चल रही है, तो थोड़ा सा हमें और वेट करना पड़ेगा। Then यहाँ पे आपके सामने एक नया इंटरफेस नज़र आएगा, तो हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। ये देखिए 99% ये लोडिंग हो चुका है। तो पूरी तरीके से लोडिंग हो जाने के बाद इस प्रकार से इंटरफेस नज़र आएगा। तो यहाँ पे आपको अपने जो है सिस्टम का नेम देना है। यहाँ पे नेम देने के लिए ऑप्शन आ जाएगा, आप जो भी नेम रखना चाहते हैं वो रख सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे कुछ भी रख लेता हूँ एग्जाम्पल के तौर पे। तो मैंने यहाँ पे आर और के को लिख लिया है और मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। तो आपको भी नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो ये देखिए अब जो है Windows 11 का जो एप्लीकेशन है आपके सामने ओपन होके आ जाएगा आपके मोबाइल में। ये देखिए Windows 11 का जो एप्लीकेशन है ये ओपन होके आ चुका है हमारे मोबाइल में।
दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो है मोबाइल है Windows 11 लैपटॉप बन के रेडी हो चुका है, यानी कि कंप्यूटर या फिर लैपटॉप जो भी समझे आप, क्योंकि इसमें हो चुका है हमारे मोबाइल में। ये देखिए ये माउस कर्सर भी आ रहा है, जैसा कि Windows 11 का वर्जन जो है इसी प्रकार से कंप्यूटर पे भी खुलता है और उसी प्रकार से यहाँ पर भी खुला है। यहाँ पे नीचे देखिए इस तरीके के ऑप्शन जो है आपके कंप्यूटर में भी आते हैं और यहाँ पर भी आ रहे हैं। और यहाँ पे अगर आपके मोबाइल के ऐप्स को आपको देखना है, जैसे कि यूट्यूब हो गया या फिर प्ले स्टोर वगैरह हो गए, गैलरी वगैरह, फाइल वगैरह, तो यहाँ पे आप ऑल ऐप्स पे क्लिक करेंगे। ये जो ऑल ऐप्स का ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे तो आपके जो है मोबाइल के ऐप्स आ जाएंगे। एंड then यहाँ पे नीचे फिर से आपको यहाँ पे एक सर्च का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप कुछ भी सर्च कर सकते हैं इंटरनेट की मदद से। एंड यहाँ पे नीचे आपको एक सेटिंग का भी ऑप्शन मिल जाता है। ये देखिए जैसा कि कंप्यूटर में भी सेटिंग का ऑप्शन होता है, यहाँ से आप जो है सिस्टम की सेटिंग को चेक कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे जो है आप video, sound, notification and action वगैरह बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। जैसे कि स्टोरेज हो गया, तो स्टोरेज पे क्लिक करेंगे तो आपको जो है मोबाइल की इंटरनल स्टोरेज के बारे में दिखाया जाएगा कि यहाँ पे कितनी इंटरनल स्टोरेज जो है फुल है और कितनी नहीं फुल है। तो चलिए मैं इसे क्लोज़ कर देता हूँ। और नीचे लाइब्रेरी का ऑप्शन मिलेगा, ये देखिए लाइब्रेरी पे क्लिक करेंगे तो आपका जो है my computer जो खुलता है आपके लैपटॉप में, तो उसी प्रकार से यहाँ पे भी my computer open हो जाता है। ये देखिए आप जो भी यहाँ से ओपन करना चाहें कर सकते हैं। ये देखिए ये देखिए सब कुछ यहाँ से ओपन हो जाता है ईज़िली, बहुत ही आसानी तरीके से ये हमारा जो है मोबाइल वर्क कर रहा है मोबाइल में ये एप्लीकेशन। और यहाँ पे ये देखिए माइक्रोसॉफ्ट स्टोर भी दिया है, यहाँ पर भी आप कुछ भी सर्च कर सकते हैं। जैसा कि कंप्यूटर में भी माइक्रोसॉफ्ट स्टोर होता है उसी प्रकार से यहाँ पर भी है। चलिए मैं इसे भी क्लोज़ कर देता हूँ। और लास्ट में बचता है यहाँ पे कैलकुलेटर, तो कैलकुलेटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसा कि हर एक कंप्यूटर में होता है। यहाँ पे देख सकते हैं कुछ भी आप टाइप करके जो है कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ पे एक एरो का ऑप्शन मिलता है और यहाँ पे एक वॉल्यूम का भी ऑप्शन मिलता है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप जो है यहाँ से अपने डिवाइस की जो है वॉल्यूम को कम और ज़्यादा कर सकते हैं। और ब्लूटूथ और वाईफाई का भी ऑप्शन है, तो यहाँ से आप देख सकते हैं। और यहाँ पे नाइट मोड का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे क्लिक करके आप इस तरीके से नाइट मोड को भी एक्टिवेट कर सकते हैं। तो बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि इधर भी है प्रिंटर का ऑप्शन है एंड यहाँ पे ये चेस गेम है और यहाँ पे ये ब्राउज़र है जो Windows 11 लैपटॉप या फिर कंप्यूटर में जो वर्ज़न है उसी हिसाब से यहाँ पर भी ये जो ब्राउज़र है ये भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप लोग। यहाँ पे ब्राउज़र पे क्लिक करेंगे तो आपका जो है ब्राउज़र ओपन कर दिया जाएगा। एंड यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन हैं जैसा कि आप देख सकते हैं। अगर हम सेटिंग पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे जैसा कि सेटिंग हमारे कंप्यूटर में दिखाई देती है उसी प्रकार से यहाँ पर भी दिखाई दे रही है। यहाँ पे फ़ोन पे क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में जितने भी कॉन्टैक्ट नंबर हैं वो यहाँ से आप देख सकते हैं। और यहाँ पे अकाउंट का भी ऑप्शन है, यहाँ से आप जो है अपना अकाउंट भी चेक कर सकते हैं, मतलब कि जो जीमेल आईडी वगैरह है। और यहाँ पे नेटवर्क एंड इंटरनेट पे क्लिक करके यहाँ पर जो है आप अपना वाईफाई को कनेक्ट कर सकते हैं। और बहुत सारे ऑप्शन हैं जैसा कि लैंग्वेज हो गया, लैंग्वेज यहाँ पे कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं, इमेज वगैरह सेलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हैं इसे। बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं यहाँ पे। जैसा कि आप लोग कंप्यूटर अगर यूज़ करते हैं तो जानते हैं जैसा कि कंप्यूटर में ये वर्ज़न काम करता है एंड ये Windows 11 का जो वर्ज़न है कंप्यूटर में काम करता है, उसी प्रकार से यहाँ पर भी काम कर रहा है। इसलिए बहुत ही आसानी तरीके से ये वर्क कर रहा है, इसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से ये चल रहा है। तो आप जो है ईज़िली इस Windows 11 का जो है यूज़ अपने अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर सकते हैं Windows 11 को। अब दोस्तों मान लीजिए कि आपको इस Windows 11 को जो है शट डाउन करना है, तो शट डाउन का भी ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे जहाँ पे हमारा माउस है यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ये देखिए पावर ऑफ करने का भी इसमें ऑप्शन दिया जाता है। यहाँ से आप पावर को ऑफ कर सकते हैं, मतलब कि ये जो Windows 11 का जो है ये सॉफ्टवेयर है यानी कि ऐप्स है, इसे आप ऑफ़ कर सकते हैं। चलिए मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ पे दो ऑप्शन है, शटडाउन का और रीस्टार्ट का। आप चाहें तो इसे शटडाउन कर सकते हैं। ये देखिए शटडाउन हो चुका है, हमारी होम स्क्रीन पे बैक आ चुके हैं हम लोग। तो इस तरीके से जो है आप Windows 11 जो है ऐप्स को यूज़ करके आप अपने मोबाइल को बहुत ही आसानी से कंप्यूटर की तरह यूज़ कर सकते हैं। तो I hope यार वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो समझ में आ गया और वीडियो अच्छा लगा है, कुछ नया सीखने को मिला है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। और आए हैं चैनल पे पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी वाले ऑप्शन को ऑन कर लेना, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।